दोस्तों आप जो ये बेयरिंग देख रहे हैं इसका ग्रीस सूख चुका है, जिसके कारण पंखा धीरे घूम रहा था। तो इस बेयरिंग को वॉश करना होगा। तो देखिए इसे कटोरी में डाल दिया गया इन दोनों बेयरिंग को, और यहाँ पर जो है कि मिट्टी का तेल लिया गया है, इस कटोरी में डाला जाएगा मिट्टी का तेल। तो देखिए यहाँ पर इस मिट्टी के तेल को डाला जा रहा है। देखिए ये मिट्टी का तेल थोड़ा सा गंदा है, क्योंकि इस मिट्टी के तेल से पहले भी बेयरिंग को साफ़ किया गया था, वही वाला तेल यहाँ पर डाल दिया गया है। और देखिए टूथब्रश के मदद से इसे रगड़ रगड़ के साफ़ किया जा रहा है। मैं यहाँ पर सिर्फ वीडियो शूट कर रहा हूँ, ये मिस्त्री ये अपना काम कर रहा है, मैं काम नहीं कर रहा हूँ। जो ये मिस्त्री काम कर रहा है उसका वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ और आपको दिखा रहा हूँ कि ये मिस्त्री किस तरह से बेयरिंग को साफ़ करता है। तो देखिए ये इस तरह से बेयरिंग को साफ़ कर रहा है। देखिए रगड़ रगड़ के अच्छी तरह से ये सारा इसका जो गंदगी है निकालने का कोशिश कर रहा है। अब इसे देखिए थोड़ा सा यहाँ पर ठोक रहा है ताकि जो गंदगी है वो बाहर निकल जाए। इस तरह से ठोकने से इसमें जो गंदगी रहता है वो बाहर निकल जाता है। तो देखिए इस तरह से ही आपको भी साफ़ करना है बेयरिंग को। तो ये थोड़ा सा गंदा मिट्टी का तेल लिया है, आप जब लेंगे तो आप साफ़ मिट्टी का तेल लीजिएगा, क्योंकि ये तो बिजनेस कर रहा है तो इस मिस्त्री को तो बराबर बेयरिंग साफ़ करना पड़ता है, तो वो कितना बार-बार जो है कि साफ़ तेल इसमें डालेगा। बाद में ये साफ़ मिट्टी का तेल से ही साफ़ करेगा, लेकिन अभी सिर्फ इसके गंदगी को निकालने के लिए ये जो पहले वाला तेल था जो गंदा था उसी से ही साफ़ कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, बात एक ही है। तो देखिए ये काफ़ी मेहनत करके इसे साफ़ कर रहा है। मैं सिर्फ वीडियो शूट कर रहा हूँ, मैं आपको दिखा रहा हूँ कि हर मिस्त्री अपने तरीके से काम करता है। तो इस मिस्त्री का अपना तरीका है, देख लीजिए ये किस तरह से काम कर रहा है। ये बेयरिंग देखिए साफ़ हो चुका है। ये थोड़ा सा बेयरिंग को देख रहा है कि बेयरिंग कोई ढक तो नहीं है, यानी कि बेयरिंग ख़राब तो नहीं, वो चेक कर रहा है। तो इसे लग रहा है कि नहीं बेयरिंग तो बिल्कुल सही है, तो ये इसे इधर रख दिया। अब देखिए दूसरे वाला जो बेयरिंग है इसे साफ़ कर रहा है। मिट्टी के तेल को घासलेट या किरोसन तेल या किरासन तेल भी कहा जाता है, मैं आपको बता देना चाहता हूँ। मिट्टी के तेल के ये तीन नाम हैं। तो देखिए दोनों बेयरिंग को ये अच्छी तरह से रगड़ा रगड़ के साफ कर दिया है। अब इसमें देखिए जो ये साफ वाला मिट्टी का तेल है इससे इस बेयरिंग को धो रहा है। देखिए इस तरीके से, यानी कि साफ कर रहा है। देखिए पहले तो ये गंदा वाला जो मिट्टी का तेल था उसे साफ कर लिया, अब ये देखिए साफ वाला मिट्टी तेल से इसे साफ कर रहा है। तो देखिए ये बिल्कुल जो है बेयरिंग साफ हो चुका है। यहाँ पर देख लीजिए।
इस तरीके से बैरिंग को साफ़ किया जाता है, यानी कि बैरिंग को वॉश किया जाता है। यही तरीका है अच्छी तरह से बैरिंग को साफ़ करने का। तो यहाँ पर ये दोनों बैरिंग अच्छी तरह से देखिए साफ़ हो चुका है। ये मुझे दिखा रहा है कि देखिए दोनों बैरिंग अच्छी तरह से साफ़ हो चुका है। अब इस बैरिंग को सूखे कपड़े से देखिए ये पोंछ रहा है और इसे देखिए पोंछने के बाद इसे घुमा कर देख रहा है कि ये कैसा घूम रहा है। अब इसमें देखिए मोबिल डाला जा रहा है। यहाँ पर देखिए थोड़ा सा मोबिल डाल करके इसे घुमा कर देख रहा है कि बिल्कुल फ्री घूम रहा है या नहीं, तो ये बिल्कुल फ्री घूम रहा है। और दूसरे वाले बैरिंग में भी देखिए ये मोबिल डाल रहा है और इसे भी देखिए घुमा कर देख रहा है, ये बिल्कुल फ्री घूम रहा है। अब इन दोनों बैरिंग को घुमा कर देखने के बाद इसमें क्या करना होगा, इसमें ग्रीस डालना होगा, यानी कि greasing करना होगा। तो देखिए यहाँ पर ये ग्रीस लिया है, इस ग्रीस से इसे greasing कर रहा है। देखिए इस बैरिंग में ग्रीस इस तरह से लगाने को ही greasing कहते हैं। तो देखिए बैरिंग में ग्रीस लगाया जा रहा है। तो मैं आपको बताया कि सभी मिस्त्री का अपना अलग-अलग तरीका होता है काम करने का, तो मैं वो तरीका आपको दिखा रहा हूँ। इस मिस्त्री का जो तरीका है वो दिखा रहा हूँ। जब मैं दूसरे किसी और मिस्त्री का वीडियो शूट करूँगा तो उसका भी तरीका देख लीजिएगा कि वो कैसे जो है कि ये सब काम करता है। तो सबका अपना अपना तरीका है काम करने का। किसी मिस्त्री का काम करने का तरीका को हम ख़राब या गलत नहीं कह सकते हैं, क्योंकि सभी का अपना अलग-अलग तरीका होता है काम करने का। तो देखिए यहाँ पर कौन सा ये ग्रीस लिया हुआ है वो भी देख लीजिए, S K F, S K F company का ये ग्रीस यूज कर रहा है। मैं आपको इस वीडियो में ये भी दिखाऊंगा कि इस बैरिंग को ये मिस्त्री किस तरह से पंखे में फिट करता है। उसके बाद पंखे का पूरा fitting दिखाऊंगा कि इस मिस्त्री का fitting करने का तरीका क्या है, पंखे का Connection करने का तरीका क्या है, कैपेसिटर का Connection करने का तरीका क्या है, ये सब आपको ये मिस्त्री करके दिखाने वाला है। तो चलिए वीडियो को लास्ट तक ध्यान से देखते रहिए। तो देखिए इस बैरिंग में ग्रीस को अच्छी तरह से लगा दिया गया है, यानी कि ये जो बैरिंग है इसका greasing कंप्लीट देखिए ये हो चुका है। अब दूसरे वाले बैरिंग को greasing किया जाएगा। तो देखिए इसके लिए यहाँ से ग्रीस को निकाला जा रहा है, देखिए इस तरीके से। अब इस बैरिंग में ग्रीस लगाया जाएगा। तो इसमें भी उसी तरीके से ग्रीस लगाया जाएगा जैसे पहले वाले बैरिंग में लगाया गया था, उसी तरीके से ये दूसरे वाले बैरिंग में ग्रीस को अच्छी तरह से लगा देना है।
तो देखिए दोनों बेयरिंग में ग्रीस लगा दिया गया है अच्छी तरह से, यानी कि दोनों बेयरिंग का greasing कंप्लीट हो चुका है। अब इन दोनों बेयरिंग को पंखे में फिट करना होगा। तो सबसे पहले कोई एक बेयरिंग को उठा लेना है और उस बेयरिंग को पंखे के बॉडी में फिट करना है। देखिए इस तरीके से। तो देखिए यहाँ पर इस बेयरिंग को इसके अंदर डाल दिया गया। अब इस बेयरिंग को थोड़ा सा अंदर करना होगा, तो इसके लिए देखिए इस तरीके से इसे अंदर कर दिया गया, यानी कि बेयरिंग बिल्कुल बराबर में बैठ गया है। अब ये देखना होगा कि ये बेयरिंग सही से घूमता है या नहीं। तो देखिए इसे उंगली में लेकर के ये इस तरीके से घुमाकर देख रहा है। तो देखिए ये बिल्कुल फ्री चल रहा है, यानी कि ये बिल्कुल ओके हो चुका है। अब देखिए इसमें दूसरा वाला बेयरिंग फिट किया जा रहा है। तो यहाँ पर भी इस बेयरिंग को जो है कि अच्छी तरह से बैठाना पड़ेगा। तो देखिए इसे इस तरीके से बैठाया जा रहा है, बिल्कुल बराबर कर लेना है। तो देखिए ये बिल्कुल बराबर हो गया है। तो ये भी सही तरीके से बेयरिंग इसमें बैठ गया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर दोनों बेयरिंग को अच्छी तरह से पंखे के बॉडी में फिट कर दिया गया है। अब इसके Stator को फिट करना होगा। तो देखिए यहाँ पर इस Stator को फिट करने के लिए ये पहले यहाँ पर स्प्रिंग लगा रहा है। देखिए इसे यहाँ पर स्प्रिंग लगा दिया। अब इसे देखिए पंखे के बॉडी में इस तरीके से फिट कर रहा है। तो मैं आपको बताया ना, सबका अपना अपना तरीका होता है, तो इनका अपना तरीका है फिट करने का। तो देखिए यहाँ पर ये इस तरीके से पंखे के Stator को इसमें बैठा करके अब ये यहाँ पर एक कपड़ा रख दिया। इसके बाद लकड़ी के टुकड़े यहाँ रख करके हथौड़ी से इसे मारकर Stator को देखिए नीचे करके बैठा दिया। अच्छी तरीके से घुमाकर देख रहा है कि ये Stator सही तरीके से बैठा है या नहीं। तो ये बिल्कुल फ्री घूम रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। अब इस पंखे का जो बॉडी का दूसरा वाला कवर है इसे यहाँ पर लगा रहा है। तो देखिए ये इस तरीके से पंखे का बॉडी का जो दूसरा वाला कवर है इसमें लगा दिया। अब इसे सही तरीके से मिला करके जहाँ पर इसका होल है वहाँ पर मिला करके इसे देखिए बैठा दिया। अब इसमें जो तीन स्क्रू लगता है वो तीनों स्क्रू यहाँ पर अच्छी तरीके से लगा रहा है। देखिए तीनों स्क्रू को यहाँ पर लगा दिया। अब इसे स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसे अच्छी तरह से टाइट कर रहा है। देखिए पंखे का जो स्क्रू होता है इसे अच्छी तरह से टाइट करना पड़ता है, इस बात को आपको ध्यान देना होगा।
तीनों स्क्रू को टाइट करने के बाद देखिए ये क्या करेगा, इसे घुमा कर देखेगा कि ये सही घूम रहा है या नहीं। तो इसे लग रहा है कि थोड़ा सा और स्क्रू को टाइट करना होगा, तो ये स्क्रू को थोड़ा सा और टाइट करने का कोशिश कर रहा है। जितना टाइट हो सकेगा इसे टाइट कर देगा। इस तरीके से अच्छी तरीके से स्क्रू को टाइट किया जाना चाहिए, ठीक है। तो देखिए अब ये घुमा कर देख रहा है तो ये पंखा बिल्कुल सही घूम रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, ज़रा सा भी जाम इसमें नहीं लग रहा है। अब इसमें कैपेसिटर क्लैंप लगाया जाएगा। देखिए ये वाला कैपेसिटर क्लैंप है जिसे यहाँ पर लगाया जाता है, तो यहीं पर इसे लगा दिया जाएगा। देखिए इस तरीके से यहाँ पर लगाया जा रहा है। अब यहाँ पर कैपेसिटर को इस तरीके से लगा दिया जाता है इस क्लैंप में। इसके बाद इसका Connection करना है। तो Connection करने का बहुत ही आसान तरीका है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें जो रेड वाला ये वायर है, ये जो है कि इस पंखे का कॉमन वायर है। ये रेड वाला वायर जो है कि कॉमन वायर है, ठीक है। तो देखिए इस वायर को कहाँ पर लगाना है। इस वायर को जो है कि यहाँ पर आप ऊपर वाले में लगा सकते हैं, ठीक है, या फिर आप नीचे वाला में लगा सकते हैं। तो देखिए इसे ऊपर वाला में ही लगाया जा रहा है। तो अपने तरीका, अपना अपना तरीका है, ऊपर लगाएं या नीचे, जहां आपको लगाना हो लगा सकते हैं। तो यहाँ पर इसे देखिए ऊपर में लगा दिया, लगाया जा रहा है। ये कॉमन वायर है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ये लग गया है, यहाँ कनेक्ट हो चुका है। अब ये जो दो वायर बच जाता है, इसे कैपेसिटर का दोनों वायर में जोड़ना है। कोई भी वायर किसी में जोड़ सकते हैं। ये जो दोनों वायर बच जाता है, ये ब्लू वाला वायर जो है कि स्टार्टिंग कॉइल का वायर है, ठीक है, और जो येलो वाला वायर इसमें लगा हुआ है वो रनिंग कॉइल का ये येलो वाला वायर है। तो येलो वाला और ब्लू वाला वायर को आप कैपेसिटर के दोनों वायर में से किसी भी वायर में आप जोड़ सकते हैं, इसमें उल्टा सीधा नहीं होता है। अब जो ये येलो वायर और कैपेसिटर वाला वायर एक में जुड़ा हुआ है, इसे आपको क्या करना है, यहाँ नीचे वाले में जोड़ देना है। बीच वाले में जो है कि ब्लू वाला वायर यहाँ पर जुड़ता है, लेकिन बीच वाले में क्या है कि स्क्रू नहीं है, स्क्रू गिर गया है, जिसके कारण ये ब्लू वाला वायर बीच वाले में नहीं लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसे जोड़ देना है और इन्हीं दोनों वायर में आपको फेज और न्यूट्रल को लाइन देना है।
ये वाला वायर अब जो है कि क्या करना है, इसमें टेप लगा देना है, क्योंकि ये वहाँ पर नहीं लगेगा, क्योंकि वहाँ पर जो स्क्रू था वो गिरा हुआ था, जिसके कारण ये वहाँ पर नहीं लग पाएगा, इसलिए इसमें टेप लगा करके इसे इस तरीके से कर देना है। आप यहाँ पर स्लिप पाइप भी डाल सकते हैं, आपकी मर्जी, सबका अपना अपना काम करने का तरीका होता है। तो ये यहाँ पर टेप लगा रहा है। यहाँ पर टेप लगाने के बाद इसे क्या करना है, ये जो कैपेसिटर क्लैंप है इसी में इसे फंसा देगा ये। तो देखिए ये कहाँ पर फंसाता है, देखिए यहाँ पर जो ये क्लैंप है इसमें इसे फंसा दिया। तो इस तरीके से ये connection पूरा हो जाता है। तो देखिए ये connection इस तरह से किया गया है।